जय हिंद दोस्तों, ज्ञान अंडरस्टैंडिंग show में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, अर्जेंटीना ने चीन के जख्मों पर ऐसा नमक छिड़का है कि चीन बिलबिला उठा है। दरअसल अर्जेंटीना ने पिछले दिनों अमेरिकी F-16 fighter jets को खरीद की मंजूरी देकर चीन को बड़ा झटका दिया था और अब बीजिंग इस सौदे के लिए अपने JF-17 thunder लड़ाकू विमानों को बेचने में लगा हुआ था, लेकिन अर्जेंटीना ने उसे मंजूरी नहीं दी और अब अर्जेंटीना के राष्ट्रपति इन fighter jet के पहुंचने के पहले इसे उड़ाने वाले हैं। दरअसल इस खबर के पहुंचने के बाद चीन को मिर्ची लगना तय है, क्योंकि अगर बात करें ना तो अर्जेंटीना की मीडिया रिपोर्ट के अनुसार राष्ट्रपति जेवियर माइली अपने रक्षा मंत्री लुइस पैट्री के साथ डेनमार्क पहुंचने वाले हैं और राष्ट्रपति डेनमार्क पहुंचकर F-16 सुपरसोनिक विमान में चढ़ेंगे। इसके पहले राष्ट्रपति माइली ने मेडिकल चेकअप करा लिया है। और अगर बात करें ना तो साल 2015 में डसाल्ट एविएशन के 16 मिराज 3 fighter jet की रिटायरमेंट के बाद अर्जेंटीना की हवाई क्षमता शून्य हो गई थी और अर्जेंटीना की इसी कमजोरी को चीन ने मौके के तौर पर देखा और अपने विमान बेचने की कोशिश में लग गया। हालांकि अमेरिका ने अर्जेंटीना को चीन से विमान न खरीदने की चेतावनी दे दी थी, जिसके बाद ब्यूनस आयर्स ने F-16 खरीदने का फैसला लिया। अर्जेंटीना को यह विमान डेनमार्क से मिलेंगे। और हम आपको बता दें कि इस डील में भारत का तेजस fighter jet भी प्रतिस्पर्धा कर रहा था। और अगर देखा जाए ना तो F-16 fighter jets को लेकर अर्जेंटीना के साथ डील दक्षिण अमेरिका में चीन के खिलाफ महत्वपूर्ण उपलब्धि है, क्योंकि अमेरिका के ठीक नीचे चीनी fighter jet का होना वॉशिंगटन के रणनीतिक हितों के लिए हानिकारक था। और यही वजह है कि अमेरिकी विदेश विभाग ने डेनमार्क में बनने वाले F-16 fighter jet को अर्जेंटीना पहुंचाने के लिए ताकत लगा दी थी। दरअसल F-16 विमानों का निर्माण अमेरिकी कंपनी लॉकहीड मार्टिन करती है। और हम आपको बता दें कि इस सौदे पर हस्ताक्षर होने से अर्जेंटीना को अपने पक्ष में लाने के लिए महीनों से चल रहे अमेरिकी प्रयासों का अंत हो जाएगा। दरअसल अमेरिकी पिछवाड़े में चीनी fighter jet का परिदृश्य अमेरिकी रणनीतिक हितों के लिए इतना हानिकारक था कि विदेश विभाग ने यूक्रेन के लिए भेजे गए Danish F-16 fighter jet को अर्जेंटीना की ओर मोड़ने के लिए संघर्ष किया, जबकि डेनमार्क यूक्रेन को 19 F-16 fighter jet दान कर रहा है और वहीं सरकार अर्जेंटीना को 24 डेनिश F-16 jet बेच रही है। अधिग्रहण के लिए अर्जेंटीना 320 मिलियन डॉलर का भुगतान करेगा। और अर्जेंटीना को पेश किए गए F-16 में A I M one twenty, A M R A A M और ए I am nine हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइलें शामिल हैं, जो अमेरिकी वायुसेना द्वारा उपयोग किए जाने वाली दो मुख्य हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइलें हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, लेकिन आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और साथ ही अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें। Thank you very much for watching my video.